नमस्कार हिमाचल बुलिटिन में आपका स्वागत है कोरोना के खिलाफ जीतेंगे हम ये लडाई ठीका लगाने में ही है सबकी भलाई अठारा वर्से अधिकायू के विक्ती ठीका करन के लिए पंजी करन करवाएं पंजी करन के लिए www.covin.gov.in अत्वा self-registration.covin.gov.in पर लॉग इन कर अपना मोबाईल नमबर दर्ज करें मोबाईल पर प्राप्त OTP नमबर दर्ज करें और सत्यापित करें फारम के अनुसार विवरन भरे और स्वयम को पंजीकरित करें ठीका करन के उपरांथ भी तीन बहुमूल्य नियम अवश्य अपनाएं हमेशा मास्क पहने, अपने हाथ साबुन और पानी से नियमित तौर पर अच्छी तरह धूएं, दूसरों से उचे दूरी बना कर रखें अपेश हैं आज के समाशार मुखेमंतरी शी जैराम ठाको ने आज मंडी जिला के भंगरोटू में नव निर्मित मेकशिफ्ट कोविड अस्पताल का लोकार पंड किया उन्होंने अस्पताल की सभी खंडों का अबलोकन किया और स्वास्थे सेवाओं इवं सुविधाओं का जायजा लिया इस मेकशिफ्ट कोविड अस्पताल का निर्मान 2,300 वर्ग मिटर क्षेतर में 7 करोड रुपई की लागत से किया गया है इस अस्पताल में 104 ऑक्सेजा नियुक्त बिस्तर, 18 बेड की ICU सुविधा और 10 बिस्तरों के लेबर कम रिकावरी रूम सहित ऑपरेशन थेटर की सुविधा उपलब्ध है ऑपरेशन थेटर में हार्ट अटेक जैसे मामलो में हिर्देगती को सामान्य लाने के लिए अत्याधुनिक ड्रिफिब्रिलेटर मशीन लगाई गई है यहां एनेस्थीशिया वर्क स्टेशन भी स्थापित किया गया है अस्पताल में मैनिफोल्ड ऑक्सेजन प्लांट से हर बैड के लिए ऑक्सेजन आपूर्ती की सुविधा प्रदान की गई है इस अबसर पर मीडिया से अनौपशारिक बातशीत के दौरान मुख्यमंत्र ने कहा कि अत्याधुनिक स्वास्थे सुविधाओं से सुसर्जित ये अस्पताल कोविड महामारी से निपटने में सहाइक सेथ होगा इस महामारी के समाप्त होने के बाद भी ये अस्पताल सुपर स्पेशलेटी सुविधा के तौर पर उप्योग में लाया जाएगा उन्होंने कहा कि प्रदेश सरकार ने कोरोना संकट से द्रटा के साथ ने पटने के लिए स्वास्थिक शेतर के विस्तार के साथ-साथ इसे सुद्रट करने तथा क्षमता निर्मार में बहितरीन काम किया है श्रीजराम ठाकुर ने कहा कि प्रदेश सरकार के बेहतर प्रबंधन के परिनाम सरूप ही, कोरोना मामलों में व्रिधी होने की परिस्थिती में भी मरीजों के लिए ओक्सिजन बैड और ओक्सिजन आपूर्थी की कमी नहीं आई, मुख्यमंत्री ने कहा विदिवत हम दुरुआत कर रहे हैं, उसका उल्गाटन करने पर मैं सब बढ़ाई भी देता हूं, लगबग साथ क्रोड की लागत से ये उस्पिटल बनकर के त्यार क्याम पर किया गया है, और इसी बात को ध्यान मैं रखते हूं कि हिमाचल परदेश में ओवीट के इस दौर और ये एक उस्पिटल ऐसा होगा जो कोबिट के पेशेंट को तो जब तक कोबिट रहे गा तब तक लिए तो ये बेतर सुविदाय देगा ही, लेकिन कोबिट अगर समापत होता है तो उसके बाद भी सूपर स्पैशलिटी के रूप में हम इसका इसका करने के लिए सोच र लिए चाहिए वो बेट कैपस्टी की बात है चाहिए वो और सुविधाओं की बात है उसमें हिमाचल परदेश ने बहुत बेतर इंसे काम किया है इस बात को मैं कह सकतों कि पूरे उत्तर भारत में हिमाचल एक ऐसा परदेश है जब कोई पेशेंट अगर हॉस्पिटल आया पी एसे प्लांट हिमाचल परदेश में लगाई और लगभग बारा जो है हमारे और जो है पाइपलाइन में हमारी ऑक्सीजन की स्टोरेज कैपस्टिफ पचीस मेट्रिक टन से ज्यादा हो गई और केंदर का में खास्ता और से आदेनिय परदान मंती जी का अभार व्यक्त करना चाहूंगा कि उनने पहले हमको हिमाचल परदेश के लिए 15 मेट्रिक टन का ऑक्सीजन का कोटा आलोट किया था बाद में हमने का इसको बढ़ाने की आपशकता है 30 मेट्रिक टन से फिर हमने का और ज्यादा बढ़ाने की जरूरत है और 40 मेट्रिक टन किया गया है 40 मेट श्री शीरामठाकु ने आज मंडी जिला में कोरोना की स्थिती और रोख्थाम को लेकर किये प्रबंधों का जायजा लेने के लिए जिलाप्रशाशन और स्वास्ते विभाग के वरिष्ट अधिकारियों के साथ श्री लाल बहादो शास्री राज के चिकत्सा महाविद्याले नेर्चौक मंडी के सभागार में आयज़त बैठक की अधिक्षता की इस अवसर पर मुख्यमंचरी ने कोरोना की तीसरी लहर की आशंका की दुष्टिगत पुर्वतयारी और क्षमता में वृधि करने के लिए आवश्चक दिशार निर्देश दिये उन्होंने कहा कि कोरोना की तीसरी लहर से निपटने के लिए सटीक रणनीती एवं पुर्वतयारी बहुत जरूरी है ऐसी आशंका जताई जा रही है कि कोरोना की तीसरी लहर बच्चों को अधिक प्रभावित कर सकती है इसे देखते हुए प्रदेश के बच्चों की स्वास्थे जरूरतों के अनुरूप सभी प्रबंद किये जा रही है पूर्व तयारी के तौर पर आवश्चक स्वास्थे उपकरण और अन्य सुविधाओं का प्रबंद किया जा रहा है श्री जराम ठाकु ने कहा कि प्रदेश में पंतालेस से अधिक आयूवर के लोगों के टिकाकरण का कार्या सो चारू रूप से चल रहा है 15 जून के बाद प्रदेश में 18 प्लस मुह के लिए फिर से वैक्सीन उपकरण हो जाएगी और टिकाकरण का कार्या तेज गती से चलता रहेगा उन्होंने जिला में कोविट 19 से निपटने की तयारियों को और पुखता करने तथा उपमंडलों में नागरिक अस्पतालों को कोविट प्रबंधन के लिए तयार करने की दिश्टी से योजना बनाने को कहा मुख्यमंत्री ने कहा अब लेते हैं एक ब्रेक और सुनते हैं ये संदेश अरे भाई साहब बिना मास्क लगाए कहा जा रहे हो बाजार जा रहा हूँ सामान लेने उसके लिए मास्क की क्या ज़ूरत है अरे भाई आपको मालूम नहीं है कोरोना कितना फैला हुआ है अपना नहीं तो कम से कम अपनी परिवार का तो ख्याल रखिए ये लो लगा लिया मास्क ऐसे नहीं ऐसे मास्क लगाने का कोई फाइदा नहीं है अपने नाक और मुंको अच्छी तरह से ढखो हाँ बिल्कुल ऐसे आप जानते हैं न कि कोरोना की दूसरी लहर कितनी खतरनाक है तो ऐसे में आपका मास्क और भी सुरक्षित होना चाहिए सही मास्क पहने और घर पर भी मास्क का इस्तेमाल करें इसके तरिक्ट अपने हाथों को बार-बार साबुन और फानी से अच्छी तरह धूए सैनिटाइजर का इस्तेमाल करें और दूसरों से उचित दूरी बना कर रखें खुद भी सुरक्षित रही और अपने परिवार और समाज को सुरक्षित रखने में अपना योगदान दें ये हम सब की जिम्मेवारी है स्वास्थे इवं परिवार कल्यान विभाग द्वारा दोपहर दो बजी जारी बुलिटन के अनुसर प्रदेश में कोरोना संक्रमन की जांच के लिए आज 2358 लोगों के सैंपल लिये गए जिन मैंसे 795 लोगों की रिपोर्ट नेगेटिव पाए गई है जबकि 1449 लोगों की रिपोर्ट आना बाकी है और 10451 विक्ति अप्चारा धीन है Himachal Puliton देखने के लिए subscribe करें YouTube channel DPR Himachal, follow करे Twitter at DPRHP, like करें Facebook page Information and Public Relations Department Himachal Pradesh, visit करें website www.himachalpr.gov.in इस संक में इतना ही कल फिर होगी मुलाकात, दीजे जाजत, नमस्कार